कुछ दिनों से मार्केट में एक बहुत ही अटकलें चल रही है कि क्रैश आएगा, क्रैश आएगा। क्या सच में क्रैश आएगा? सबसे बड़ा सवाल। अच्छा, क्रैश आएगा, क्रैश आएगा, ये थंबनेल में लगा लगा के व्यूज़ गेन कर रहा है, आप लोगों को डरा रहा है, तो क्या लगता है क्या ये सही है? देखो, क्रैश आएगा कि नहीं आएगा वो तो वक्त बताएगा, ठीक है। और वक्त हम लोग कैसे पता कर सकते हैं कौन सा वक्त पे क्रैश आएगा, क्या कर सकते हैं हम लोग, इस वीडियो में पूरा बताने वाला हूँ। और व्हाट इज़ क्रैश, ये मैंने एक वीडियो बनाया पहले, उसका मैं एंड स्क्रीन में मैं डाल दूंगा उस वीडियो को, आप देख लेना जाके। पहले इस वीडियो को देखो, आखिर तक देखो, हम लोग पूरा बात करेंगे कि क्रैश हम लोग कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं और क्रैश आएगा तो हम लोग क्या कर सकते हैं और क्रैश को हम लोग पहले कैसे जज कर ले कि क्रैश आने वाला है और क्या सच में अभी क्रैश आ सकता है, ये सब कुछ हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। वीडियो को आखिर तक देखना, मैं आखिर में कुछ आप लोगों को इंपॉर्टेंट प्रो टिप्स भी दूंगा कि क्रैश से कैसे बचे और क्रैश को आप कैसे यूटिलाइज भी कर सकते हो और क्रैश का प्रोज एंड कॉन्स क्या है, मतलब pros and cons in the sense कि आप क्रैश को कैसे आप वो कर सकते हो कि क्रैश आने से आप क्या उसको आ, कैसे उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हो कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, इन्वेस्टमेंट पर्पज से लेके ट्रेडिंग सब कुछ, और क्रैश कब आएगा ये पता कर सकते हैं। आपका अगर मैं ट्रस्ट में अगर आपने ये वीडियो पूरा देख लिया ना तो आपको कहीं भी क्रैश वाला थंबनेल लेके आपको उसके पीछे भागना नहीं पड़ेगा। इस वीडियो को आखिर तक देखो, एक एक पार्ट देखो, पूरा ध्यान से सुनो, हो सके तो दोबारा देखो वीडियो को। वीडियो को देखने के बाद आप एकदम पूरा बिंदास निश्चिंत हो जाओगे कि हाँ, क्रैश आने से भी मैं जान सकता हूँ कब क्रैश आएगा। आप लोग खुद कॉन्फिडेंस हो जाएगा कि आपको पता चल जाएगा कब क्रैश आएगा, कब करेक्शन आएगा, कब क्या आएगा, आपको पता चल जाएगा। तो इस वीडियो को आखिर तक देखना, मैं ही बताना चाहता हूँ। ये वीडियो को देख लो, उसके बाद क्रैश वाला थंबनेल देख के आप हंसने लगोगे कि हाँ, हाँ मतलब ये व्यूज़ गेन करने के लिए है, नथिंग एल्स। तो क्रैश का ए टू जेड मैं इस पर बताने वाला हूँ और क्या सच में आएगा कि नहीं आएगा ये भी हम लोग बात करेंगे, डिस्कस करेंगे। तो वीडियो के आखिर तक देखना वीडियो को। तो चलो अभी चार्ट में चलते हैं, जाके हम लोग बात करते हैं चार्ट में। सबसे पहले banknifty देखते हैं। हम लोग ने मंथली चार्ट लगा दिया यहाँ पर, ठीक है। और ये जो दोनों है ये 50 moving average है, 50 डे मूविंग, 50 moving average day नहीं मंथली होगा, जिसमें होगा, जिस टाइम फ्रेम में होगा उसमें होगा। ई एम ए है, एक्सपोनेंशियल moving average 50 है ये रेड वाला, और ये आ, जो ब्लैक वाला है वो 200 है। तो अभी हम लोग देखेंगे, ठीक है। कुछ हम लोग डिस्कस करते हैं। पहले पहले देखते हैं कहाँ कहाँ ये हुआ है क्रैश। हम लोग जो बोल रहे हैं क्रैश क्रैश, पहले देखो 2008 में ये 50 EMA को टच किया है, मंथली टाइम फ्रेम में फिर 50 EMA को टच किया है, ठीक है। 2008-9 के बीच में एक बार हुआ है। देन एक बार हुआ है कब, 2012-13 के बीच में या यहाँ पर एक बार हुआ है। देन चौदह तेरह चौदह के बीच में फिर से, फिर से एक बार हुआ है, ठीक है, तीन बार हुआ है। देन, देन हम लोग देखेंगे फिर नेक्स्ट कब हुआ है। नेक्स्ट हुआ है आपका 2016-17 में और एक बार हुआ है। देन हुआ है 2020 में कोरोना टाइम, ठीक है। तो अभी हम लोग अभी फिर से इसके बाद 2020 के बाद अभी टच नहीं हुआ, ठीक है। ये banknifty का है। निफ्टी का फिर, फिर से एक बार देख लें, निफ्टी का भी सेम है क्या? हाँ, निफ्टी का भी सेम है। यहाँ पर हुआ 8-9 के बीच में एक बार हुआ है। देन फिर से बारह तेरह के बीच में यहाँ पर एक बार हुआ है, देन यहाँ पर फिर से हुआ है आपका चौदह पंद्रह के चौदह के यहाँ पर हुआ है एक बार, फिर एक बार हुआ है आपका सोलह सत्रह के यहाँ पर, और एक बार हुआ है आपका 2020 में। और हम लोग अभी चार साल से फिर एक बार भी फिफ्टी ए में मंथली टाइम फ्रेम में टच नहीं किया। ठीक, ये तो हो गया दोनों का। अभी हम लोग इसको ना थोड़ा सा ब्रेक डाउन करते हैं, हल्का सा ब्रेक डाउन करते हैं। banknifty में फिर से आते हैं, ब्रेक डाउन करते हैं, वीकली में जाते हैं। ठीक है, वीकली में जाके हम लोग कुछ इसको फिर से कुछ और देखेंगे क्या हो। 2008 से जाएंगे, फिर से 2008 से जाके हम लोग देखेंगे कि इसको हम लोग कैसे होता है। अगर 50 moving average E M A, fifty E M A अगर क्रॉस करता है तो क्या 200 ई एम ए टच करता है हमेशा, वो हम लोग देखेंगे एक बार। ठीक है, थोड़ा सा इसको ब्रेक डाउन कर, यहाँ पर ब्रेक किया, टच किया, इसको टच किया, 200 ई एम ए को टच किया। ठीक है, इसको ब्रेक करने के बाद इसको टच किया, 200 ई एम ए को टच किया, तो हम लोग को यहाँ से यहाँ का मूव मिल सकता था। ठीक है, एक बार हो गया। हाँ, फिर जो नेक्स्ट क्रैश आया उसमें इसको टच किया, देन फिर से चलो बाउंस किया, चलो ठीक है, ये जब तोड़ा फिर से अच्छे से, देन हम लोग का फिर से ये 200 फिर भी एक बार टच हुआ, तो दो, दो बार 200 ई एम ए टच हुआ वीकली टाइम फ्रेम में। देन ये तीसरा बार भी टच हुआ, यहाँ पर तीसरा बार भी टच हुआ, इसको ब्रेक करने के बाद ये टच हुआ। तो ये तो चलो ठीक है, ये वाला थोड़ा सा कंसोलिडेट कर रहा था, चलो ठीक है इसको जाने देते। तो ये वाला टच किया कि हाँ ये वाला भी टच किया, दो हज़ार चौदह पंद्रह के चौदह के आसपास जो हुआ था, ये वाला भी टू हंड्रेड ई एम ए को टच किया। ठीक है, देन ये वाला आप इसको, क्योंकि देखो यहाँ से ऊपर गया फिर साइडवेज रह के टच किया, तो इसको इतना तवज्जो नहीं देंगे। तो हम लोग ऊपर से जाके जब ऊपर से ब्रेक किया तब टच किया कि नहीं। हाँ, तो फिर नेक्स्ट कब ये वाला भी यहाँ पर भी टच किया, ये वाला भी यहाँ पर भी टू हंड्रेड ई एम ए को टच किया। ठीक है, हो गया। देन हम लोग का भी नेक्स्ट क्या देखना है, नेक्स्ट देखना है कि और फिर कब टच किया, ने देखते हैं नेक्स्ट कब टच किया, फिर यहाँ, यहाँ पर भी फिर टच किया, जैसे ही फिफ्टी ई एम ए तोड़ा, देन हम लोग का two hundred E M A touch हुआ और इसके बहुत नीचे भी गया। हाँ, 2020 में जो कोरोना टाइम में था। तो अभी हम लोग कहा, अभी हम लोग फिफ्टी ई एम ए का कितना ऊपर है वीकली में, वीकली में थोड़ा ही ऊपर है। ठीक है, ऊपर है, यहाँ पर टच भी किया था एक बार, फिर हम लोग थोड़ा ऊपर चला गया। अगर तो इसको ब्रेक करेगा तो हम लोग का ये वाला यहाँ तक टच होना चाहिए अभी हिसाब से ना। ये वाला भी हम लोग को मिल गया एक रेफरेंस पॉइंट कि ये ब्रेक करने से हम लोग का ये वाला टच होने का चांसेस है, क्योंकि ऑलरेडी एक दो बार ये टेस्ट कर चुका है, फिफ्टी ई एम ए को एक दो बार टेस्ट कर चुका है, और यहाँ पर एक बार तोड़ के भी इसको टच भी नहीं किया। तो अभी हो सकता है कि इस बार तोड़ने के बाद ये वाला टच हो, हम लोग का पता चल गया अभी। तो अभी हम लोग निफ्टी में भी देखते हैं, निफ्टी में भी सेम होगा। हाँ, निफ्टी में भी सेम होगा जैसे मुझे लग रहा है। तो निफ्टी में दो हज़ार, अच्छा निफ्टी में दो हज़ार आठ नौ में जब हुआ था तब two, two hundred E M A touch नहीं, ओ सॉरी हम लोग वीकली लगाना भूल गए ना, वीकली लगा। निफ्टी का भी सेम, जब इसको two hundred, fifty E M A cross किया, सॉरी, देन इसको टू हंड्रेड ई एम ए फिर से टच किया। हाँ, निफ्टी का भी इसमें टच किया। देन हम लोग आगे चलते हैं, इसको भी फिर से इसको भी टच किया था, इसको ब्रेक करने के बाद टू हंड्रेड ई एम ए टच किया वीकली में, फिर इसको भी जब भी ब्रेक किया फिर भी टू हंड्रेड ई एम ए फिर से टच किया। हाँ, वीकली में ये, ये वीकली में डिस्कस हो रहा है। हाँ, तो इसके बाद यहाँ पर भी जो चौदह के आसपास में जो हुआ था इसमें भी जब किया था इसको भी टच किया, फिर सोलह सत्रह में इसमें भी टच किया, two hundred week two hundred moving average E M A, two hundred E M A touch किया, ठीक है। तो अभी हम लोग इसमें भी देखते हैं, इसके में भी टच किया, और यहाँ यहाँ इसके बाद ना यहाँ पर भी बहुत बार इसको टच किया, फिफ्टी ई एम ए को ब्रेक किया, लेकिन टू हंड्रेड ई एम ए को टच नहीं किया। तो अभी हम लोग का अगर ये वाला टच करता है, इसको ब्रेक करता है, तो चांसेस है कि ये वाला टच कर जाए, ठीक है। हम लोग को पहला मिल गया। अभी इसको आप और भी थोड़ा ब्रेक डाउन कर सकते हो। Break down in the sense कि आप इसको थोड़ा, अगर आप मान लो कि हाँ इतना छूट जाएगा, अभी मान लो बाईस हज़ार उन्नीस हज़ार चला जाएगा, बीस हज़ार चला जाएगा, इसके बाद आप शॉर्ट करोगे तो आपको चलो प्रॉफिट पोटेंशियल कम मिलेगा, प्रॉफिट थोड़ा सा कम हो जाएगा, ऐसा सोच सकते हो। तो आप इसको सिंपल रखो। देखो अब मैंने आपको कहा था कि मेरे मेरे लिए फिफ्टी ई एम ए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो फिफ्टी ई एम ए को हम लोग थोड़ा सा देखते हैं। हाँ, जैसे फिफ्टी ई एम ए यहाँ पर देखो टूटा, थोड़ा दिन कंसोलिडेट किया, देन ऊपर चला गया, ठीक है। इसके नीचे फिफ्टी ई एम ए के नीचे जब तक मार्केट कंफर्टेबली स्टे करेगा ना, कंफर्टेबली स्टे करे, यहाँ पर देखो गिरा लेकिन फिर से बाउंस आ गया ना, गिरा फिर से बाउंस आ गया। यहाँ पर कुछ दिन बिताने दो, यहाँ पर कुछ दिन बिताने दो, फिफ्टी ई एम ए के नीचे कुछ दिन जब बिताना स्टार्ट कर देगा बैंक निफ्टी में भी और निफ्टी में भी, तब आप सोच सकते हो कि हाँ थोड़ा मार्केट अभी मतलब अभी हो सकता है करेक्शन के लिए जाए। निफ्टी में भी आप देखो जब अभी मार्केट जब भी फिफ्टी ई एम ए के नीचे, इस fifty bad things happens below fifty E M A, जब इसके नीचे ट्रेडिंग करना स्टार्ट कर दे कंफर्टेबली, हाँ फिफ्टी ई एम ए के नीचे जब ट्रेडिंग करना स्टार्ट कर दे कंफर्टेबली, तब आप इसको क्या कर सकते हो, आप सोच सकते हो कि हाँ अभी बियरिश हो, होने, होने जा रहा है या फिर अब ये बियरिश हो रहा है, तब आप इसको शॉर्ट कर सकते हो। तब आप इसको देख लेना कि क्या ब्रेक कर रहा है कि नहीं ब्रेक कर रहा है अभी, या फिर आप प्राइस सेक्शन में भी कर सकते हो कि हाँ चलो अभी देखो ये वाला जैसे स्विंग है, प्राइस ये वाला स्विंग है, इसको ब्रेक करेगा, इसको ब्रेक करने के बाद ही आप कर सकते हो। एटलीस्ट आप एक कुछ रखो, नहीं तो आप मैक्सिमम लोग में देखा क्या करते हैं, पूरा आ रहा है यूट्यूब में कि क्रैश करेगा क्रैश करेगा, तो हर एक अप मूव में वो लोग सेलिंग करता है, देन उसको स्टॉप लॉसेस हिट होते हैं, देन उसका कैपिटल भी धीरे धीरे इरोड होते जाता है, क्योंकि और वो लोग हर एक बाउंस में सेल कर रहा है इस उम्मीद में कि, कि क्रैश आएगा। और देखो मैं आपको एक चीज़ बताने जा रहा हूँ, ये बात ध्यान से ध्यान रखना कि हमेशा ना हम लोग का जो भी लोग यहाँ पर ट्रेडिंग में घुसे, यहाँ पर घुसे, इन लोगों को लगता है क्रैश मीन्स ये वाला क्रैश है, इसको इसको क्रैश बोलते हैं, मतलब ऐसा गिरने वाला को क्रैश बोलते हैं। नहीं, ऐसा क्रैश इसको क्रैश नहीं कहते। क्रैश बहुत तरह का क्रैश होता है। कभी कभी आपने आपने देखोगे 2008 का देखो स्लो एंड स्टडी, एक ही कैंडल बनाया था, slow and steady slow and steady गिरा। यहाँ पर देखो ये भी एकदम स्लो एंड स्टडी गिरा, यहाँ पर भी देखो स्लो एंड स्टडी गिरा। इतना धमाकेदार नहीं हुआ कि एक महीना में, इसमें तो एक महीना में सब खत्म कर दिया ना। यहाँ पर देखो धीरे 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 गिरा, तो क्रैश धीरे धीरे होता है। हम लोग ने ये वाला को एक्सपेक्टेशन रख लिया कि ऐसा होता है। अब निफ्टी में भी देखोगे आपको पूरा देखने को मिलेगा कि क्रैश कैसा होता है। देखो धीरे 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 यहाँ पर भी धीरे धीरे गिरा। हाँ बहुत बड़ा बड़ा गिरा है, लेकिन देखो फिर भी कितना महीना लगा इसको, आपका आपके पास टाइम रहेगा। कुछ एकदम कोरोना जैसा अभी ये वाला क्यों हुआ, क्योंकि यहाँ पर कोरोना आ गया था तो लॉकडाउन के चक्कर में ये बहुत ही एकदम पैनिक में आ गया था मार्केट। इसलिए अगर इकोनॉमिक स्लो डाउन की वजह से, इन सब चीज़ों की रीज़न से अगर market crash होता है तो मार्केट में ये हाइपर मूव नहीं होगा, मार्केट में धीरे धीरे क्रैश आएगा, ऐसा धीरे धीरे क्रैश आएगा, ऐसा धीरे धीरे क्रैश आएगा, ऐसा धीरे धीरे क्रैश आएगा, मार्केट में हाइपर मूव नहीं होगा, ठीक है। तो आपके पास टाइम रहेगा, आपके पास वक्त रहेगा सब कुछ करने के लिए, तो ये बात ध्यान में रखना। और इसको मत रखना कि हाँ 2020 की तरह ऐसा क्रैश आ गया, लोअर सर्किट मारेगा मार्केट, नहीं, ऐसा नहीं होगा। ऐसा हो सकता है, मैं नहीं बोल रहा हूँ नहीं होगा, ऐसा हो सकता है, लेकिन इसके मतलब ये आउटलायर से कभी कभी होता है, तो इसके लिए आप इसको दिमाग में रखें कि इस तरह से क्रैश होगा, दो बीस रुपये का मेरा ऑप्शन बारह सौ रुपये चला जाएगा, ऐसा नहीं होता, ये हर बार नहीं होगा, धीरे धीरे हो सकता है, धीरे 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 फॉल करे, ऐसे धीरे धीरे फॉल करेगा, ऐसे धीरे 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 फॉल करेगा, लोअर लो बनाते रहेगा, लोअर हाई बनाते रहेगा, ऐसे धीरे धीरे फॉल करते रहेगा, हो, अगर फॉल करता है तो ठीक है। और आपको मैंने एक बात बताया था कि 50 ई एम ए जो मीन रिवर्जन होता है, हम लोग जो moving averages का हम लोग ने वीडियो बनाया था, moving averages को किस तरह से यूज़ करना चाहिए, तो उसमें हम लोग ने बात किया था कि 50 ई एम ए को अगर कोई भी इंडेक्स हो या स्टॉक्स हो, जो अगर इसका डिफरेंस बहुत ज़्यादा हो जाता है तब हम लोग का वो फिर से इसको टच करने के लिए आता है, ठीक है। जैसे कि हम लोग यहाँ पर भी देखा टच करने के लिए आता है हमेशा, तो यहाँ पर अभी जो डिफरेंस है, ये जो डिस्टेंस है, ये क्या स्वीट स्पॉट में है अभी, बैंक निफ्टी भी क्या स्वीट स्पॉट में है? अगर मेरा एक ही मतलब इसका जवाब रहेगा हाँ स्वीट स्पॉट में तो है, लेकिन स्वीट स्पॉट में बहुत बार रहता है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ये यहाँ पर भी जब था तब भी स्वीट स्पॉट में था, यहाँ पर भी जब भी था तब भी स्वीट स्पॉट में था, यहाँ से स्वीट स्पॉट स्टार्ट हो गया इसका, यहाँ से स्वीट स्पॉट स्टार्ट हो गया, तो अभी भी है, तीन चार बार ये स्वीट स्पॉट्स में था, यहाँ पर भी जब भी था तब भी स्वीट स्पॉट्स में था, अगर डिफरेंस कैलकुलेट करोगे आप, लेकिन इसका मतलब अभी यहाँ पर अगर डिफरेंस कैलकुलेट करोगे तो स्वीट स्पॉट में था, लेकिन क्या आपको सेलिंग मिला? नहीं मिला। ऐसा हो सकता है मार्केट अभी यहाँ से थोड़ा बहुत सेलिंग मिला, यहाँ पर स्वीट स्पॉट में था थोड़ा बहुत सेलिंग मिला, यहाँ पर स्वीट स्पॉट में थोड़ा बहुत सेलिंग मिला, यहाँ पर भी थोड़ा कंसोलिडेट किया, यही है आपका। हो सकता है कि यहाँ पर फिर से कंसोलिडेट करे, फिर से थोड़ा सा टाइम बिताए, देन फिर ऊपर जाए, देन फिर गिरे, ऐसा भी हो सकता है, बहुत हो सकता है नेक्स्ट ईयर गिरे, और ऐसा भी हो सकता है कि दो तीन महीना ऊपर जाके फिर गिरे। अगर और ऊपर जाता है तो और अच्छा है, क्योंकि अगर और ऊपर जाएगा तो गिरेगा तो थोड़ा जोर से गिरेगा, अगर अभी से गिरेगा तो हो सकता है कि इतना जोर से ना गिरे। अगर मान लो साढ़े तेईस हज़ार चला गया, twenty three five hundred, twenty four thousand चला गया, तो और अच्छा है कि गिरेगा तो थोड़ा अच्छा गिरेगा, थोड़ा सही से गिरेगा। banknifty पकड़ लो आपका fifty five thousand, fifty two thousand, fifty three thousand चला गया तो और अच्छा है कि हाँ तो गिरेगा तो थोड़ा और जोर से गिरेगा और थोड़ा बड़ा सा करेक्शन हो सकता है, क्योंकि जब ये ऊपर जाएगा तो ये इतना ऊपर तो नहीं जाएगा क्योंकि moving averages है ना, तो हाँ थोड़ा ऊपर जाएगा ये, लेकिन इतना ऊपर नहीं जाएगा, तो हम लोग का एक स्पेस और ज़्यादा बड़ा हो सकता है। हम लोग का हो सकता है निफ्टी में भी सात आठ हज़ार पॉइंट का हो जाए, बैंक निफ्टी में हम लोग का दस बारह हज़ार पॉइंट का मिल जाए, ठीक है। और अगर हम लोग क्रैश भी बोल, हमेशा क्रैश बोलते हैं, अगर मैं निफ्टी का बात करूँ, निफ्टी सिर्फ दो बार ही क्रैश किया, यहाँ पर क्रैश किया, ये क्रैश, ये सब करेक्शंस था, ये सब करेक्शंस था, ये सब करेक्शंस था। क्यों करेक्शंस था?
क्योंकि क्रैश का डेफिनेशन होता है 25% से ऊपर अगर, अ, मार्केट करेक्ट करता है, कोई भी इंडेक्स करेक्ट करता है तो हम लोग उसको क्रैश कहते हैं। तो ये वाला सिर्फ क्रैश था और ये वाला सिर्फ क्रैश था, बाकी सब करेक्शंस थे। और नि-, banknifty थोड़ा सा ज़्यादा क्रैश करता है। क्यों banknifty थोड़ा ज़्यादा क्रैश करता है? banknifty भी ये भी क्रैश था, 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 मतलब 5 बार क्रैश कर चुका है ये, ठीक है। तो banknifty क्यों मैं बोल रहा हूँ कि ज़्यादा क्रैश करता है, क्योंकि देखो कभी भी अगर मार्केट में कुछ स्लो डाउन होने का चांसेस होता है या कुछ होता है तो पहले, सबसे पहले पीटे जाते हैं बैंक्स। उसके बाद निफ्टी में क्यों पीट, निफ्टी इतना क्यों पीटा नहीं जाता, क्योंकि निफ्टी में कुछ डिफेंस सेक्टर जैसे आईटी है, फार्मा है, वो लोग बचा देता है उसको, एफएमसीजी है वो लोग बचा देता है। क्योंकि जब भी मार्केट क्रैश करता है लोग आईटी, फार्मा, एफएमसीजी के पीछे भागते हैं कि वहाँ पर ही इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छा प्लेस होता है, तब लोग वहाँ पर भागते हैं, फाइनेंशियल से लोग हट के उन सब में थोड़ा सा सेफ सेक्टर में भागते, इसलिए निफ्टी इतना ज़्यादा गिरता नहीं है। तो हम लोग को और एक भी मिल गया पॉइंट कि अगर हम लोग को क्रैश, अगर मान लो क्रैश आता है या बड़ा करेक्शन आता है, क्रैश नाम देना हमेशा सही नहीं होगा क्योंकि क्रैश होने के लिए 25% से ऊपर चाहिए। ये वाला जो banknifty में था ये भी करेक्शन था, ये सब करेक्शन, ये सब करेक्शन, ये सब क्रैश नहीं है। क्रैश के लिए मार्केट मतलब करेक्शन और क्रैश में क्या डिफरेंस है? क्रैश होने के बाद ये वाला ये वाला एक आउटलायर है इसलिए इतना जल्दी चला गया। बाकी क्रैश देखो आप, जब भी क्रैश हुआ, बाकी क्रैश देखो मार्केट को कितना टाइम लगा, यहाँ पर गिरा देखो कितना टाइम लगा, इस हाई को ब्रेक करते वक्त कितना टाइम लगा मार्केट को, ब्रेक किया फिर किया फिर इस हाई को ब्रेक करते कितना टाइम लगा मार्केट को, इस हाई को अच्छे से ब्रेक करने में मार्केट यहाँ पर जाके अच्छे से ब्रेक किया। मतलब कब 2008 का हाई मार्केट ने banknifty में ब्रेक किया 2014 में, 2013, हाँ 2014 में ब्रेक किया अच्छे से, ठीक है। तो मतलब 6 साल के बाद ब्रेक किया। फिर भी आप यहाँ पर दो बार इसके बीच, बीच में दो बार करेक्शन भी, मतलब क्रैश भी आ चुका था, ये सब क्रैश ही है। फिर ये वाला जो था इसका कब कब तक ब्रेक किया, देखो ये कब तक ब्रेक किया, इसको भी ब्रेक करते करते अच्छे से ब्रेक करते करते 1.5 साल 2 साल लग गया, 2 साल ऐसा लग गया। लेकिन इसको ब्रेक करने में कितना दिन लगा, 8-9 महीना में ये ब्रेक कर लिया। तो ये एक आप इसलिए ये एक्सपेक्ट मत रखना कि ये वाला हमेशा होगा, ये वाला हमेशा नहीं होगा। अगर क्रैश आएगा तो ऐसा भी हो सकता है कि आया फिर 3-4 साल लग जाए उसको ऊपर जाने में। तो ये बात आप ध्यान रखना। आप हर मतलब आप सोचते हो कि जब जो भी इस इसके बाद जो मार्केट में घुसा है ना, उनको लगता है कि मार्केट में क्रैश आएगा, हम लोग तब इन्वेस्ट करेंगे, ऐसा भागेगा। हाँ तब इन्वेस्ट करो, लेकिन ऐसा भागने का आप एक्सपेक्टेशन मत रखो कि ऐसा भागेगा 2 साल में मेरा पैसा 10 गुना 20 गुना 50 गुना हो जाएगा। नहीं होगा ऐसा, ऐसा ज़रूरी नहीं है। अगर स्लो एंड स्टडी क्रैश आता है तब मार्केट स्लो एंड स्टडी जाता है, मतलब धीरे धीरे ऊपर उठता है। अब यहाँ पर भी देखो, इसका भी निफ्टी का भी देखो, ये कितना साल बाद यहाँ पर इसको अच्छे से ब्रेक किया, इसको ब्रेक करने के इस कितना साल बाद, ये भी 6 साल बाद ब्रेक किया। जब यहाँ पर भी क्रैश आया देखो स्लो एंड स्टडी मार्केट ऊपर गया। बस ये क्रैश में मार्केट स्पीड भागा, क्योंकि यहाँ पर एक्स्ट्रा पैनिक हो गया था बोल के एक्स्ट्रा गिरा था मार्केट और बहुत ज़्यादा स्पीड से गिर गया था, इसलिए मार्केट में एक पैनिक, जब पैनिक आया फिर उसको पैनिक बाइंग भी आ गया कि अरे यार इतना कुछ तो है हुआ नहीं है, तब फिर से वो पैनिक बाइंग के चक्कर में वो बाइंग बाइंग चलता ही गया।
ठीक है। तो इसलिए आपको सब चीज़ अभी क्लियर हो गया कि मार्केट में अगर क्रैश आ रहा है या फिर करेक्शंस आ रहा है बड़ा, क्रैश करेक्शंस में क्रैश यूज़ करो क्योंकि सबको यूज़ कर रहा है, इसलिए मैं क्रैश बोल रहा हूँ। आप लोगों को क्रैश वर्ड से पसंद, वर्ड पसंद है क्रैश वर्ड, इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ। अगर आता है तो आप लोग को पता चल जाएगा। कैसे चल जाएगा, जैसे आप एटलीस्ट आप निफ्टी को वीकली में देखो, या फिर आप जैसे डेली में बोला फिफ्टी फिफ्टी एम ए के नीचे और ट्रेडिंग कर रहा है अच्छे से। निफ्टी अभी भी फिफ्टी एम ए, इसके बाद देखो फिफ्टी एम ए के नीचे आया ही नहीं। एटलीस्ट इसके पहले, इसके नीचे आने तो दो पहले, इसके नीचे आने तो दो, ये वाला लो तो ब्रेक करने दो, उसके बाद करो कुछ तो, कुछ तो चार्ट में दिखने दो, उसके बाद शॉर्ट करना स्टार्ट करो, कुछ तो हो। और आप एवरी राइज पे शॉर्ट करोगे देन हो गया। और जब आएगा पता चल जाएगा, क्योंकि मैं आपको जैसे बोला कुछ तो ब्रेक करेगा ये बैंक निफ्टी, एटलीस्ट ये वाला तो ब्रेक करे, एटलीस्ट ये वाला तो ब्रेक करे, क्योंकि ये वाला लास्ट लो था, इसको तो ब्रेक करे। इसको ब्रेक करने के बाद ना अगर आप बोलोगे कि 2000 पॉइंट चला जाएगा, <laughs> अगर देखो 2000 पॉइंट के चक्कर में रहोगे, 1000 पॉइंट के चक्कर में रहोगे तो आपको क्रैश ना हाथ में आएगा ना आप कभी, क्योंकि अभी एवरी राइज पे आप सेल करोगे आपका पैसा खत्म हो जाएगा। जब सच में क्रैश आएगा तो आपके पास पैसा नहीं रहेंगे उसको प्ले करने के लिए। तो हमेशा क्रैश क्रैश के पीछे मत जाओ और मतलब stop selling at every rise, you will destroy, एकदम डिस्ट्रॉय हो जाओगे। At least let the market give you a hint at least. हाँ, तो अगर अभी इन्वेस्टर लोग क्या कर सकता है, इन्वेस्टर लोग क्या कर सकता है, बैंक निफ्टी निफ्टी में आया, मतलब ऐसा कुछ हुआ क्रैश आया तो इन्वेस्टर लोग क्या, इन्वेस्टर लोग देखो क्या कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर जैसे फिफ्टी ई एम ए पे टच करेगा मंथली टाइम फ्रेम में, देन धीरे धीरे बाइंग करना स्टार्ट कर देता, दो तीन महीना के लिए बाइंग करना स्टार्ट करते। तो अभी क्या करें, तो अभी जो इन्वेस्टर्स है, अभी इन्वेस्टेड है, कोई यहाँ पर इन्वेस्टेड होगा, कोई यहाँ से इन्वेस्टेड होगा, कोई यहाँ से इन्वेस्टेड होगा, कोई यहाँ से इन्वेस्टेड होगा, तो वो लोग क्या, देखो अगर आप अच्छा खासा प्रॉफिट में हो, थोड़ा पार्शियल प्रॉफिट बुक कर लो, थोड़ा पार्शियल प्रॉफिट बुक कर लो और आप बाकी क्वांटिटी आप रख सकते हो। अगर आपका गुड फंडामेंटल क्वालिटी वाले स्टॉक्स में आपका इन्वेस्टेड हो आप रख सकते हो। अगर कचरा स्टॉक्स है तो निकल जाओ, कचरा स्टॉक से निकल जाओ, फंडामेंटली गुड वाले स्टॉक्स में आप रह सकते। देन थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग भी कर लो। अगर आपने मान लो टाटा मोटर्स खरीदा दो सौ रुपये में, अभी ये नौ सौ रुपये चल रहा है, तो आप वहाँ पर थर्टी परसेंट प्रॉफिट बुक करने में कोई दिक्कत नहीं है। देखो ये मेरा राय है, आप इस पर कूद मत जाना कि हाँ आपने कहा तो मैंने कर दिया, नहीं नहीं ऐसा नहीं, ये मेरा राय है। Thirty forty percent profit book कर लो। देन उसके बाद जो आपका thirty forty percent profit book करने के बाद आपके पास कुछ प्रॉफिट भी आएगा, देन उस पैसे को आप धीरे धीरे जब मार्केट में क्रैश आएगा तो आप धीरे धीरे कर सकते हो। या फिर आप वैसा भी कर सकते हो कि एक सर्टेन लेवल के बाद, जैसे मान लो अभी फिफ्टी वीक का वो क्रॉस कर लिया, फिफ्टी एम ए क्रॉस कर लिया वीकली टाइम फ्रेम में, हम्म, तब आप क्या कर सकते हो, थोड़ा पोर्टफोलियो और थोड़ा खाली कर सकते हो, देन इसके लिए वेट कर सकते हो। यहाँ पर आने के बाद आप फिर से इन्वेस्ट कर सकते हो धीरे धीरे। देखो अभी अगर मान लो मेरा मेरा लॉजिक है ये, अभी रिलायंस आपने खरीदा था बारह सौ रुपये में, मान लो रिलायंस आपने बारह सौ रुपये में खरीदा था, अभी वो उनतीस रुपये चल रहा है या फिर तीन हज़ार रुपये चल रहा है, वट एवर, ठीक है। तो आप फिर से आप इसको सोलह सौ रुपये में खरीदोगे, एक लॉजिक मेरे लिए नहीं बनता। देखो मैं क्या करना, मैं क्या पसंद करूँगा, बारह सौ रुपये में खरीदा, उनतीस सौ रुपये चला गया, मैं थोड़ा सा प्रॉफिट बुक कर लूँगा, ठीक है। मैं थोड़ा सा प्रॉफिट बुक कर लूँगा। प्रॉफिट बुक करने के बाद मैं थोड़ा सा कर लूँगा, एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट कर लूँगा, और देखूंगा अगर रिलायंस फिर से पच्चीस सौ के नीचे आ रहा है या बाईस सौ के नीचे आ रहा है, तो मैं उसको पूरा निकाल दूंगा। देन मैं वेट करूँगा, आया तो आया, रिलायंस ही थोड़ी है। और मैं इसलिए सबसे बेस्ट क्या है, मैं ई टी एफ करता हूँ। मैं ई टी एफ क्या करता हूँ, मैं निफ्टी में ई टी एफ करता हूँ, तो ई टी एफ में इन्वेस्ट करता हूँ। मैं क्या करता हूँ, मान लो निफ्टी अगर जैसे कि यहाँ पर मैं इन्वेस्ट करके रखा है, देन थोड़ा मैं यहाँ पर भी प्रॉफिट बुक कर लेता हूँ, फिर थोड़ा गिरता है थोड़ा मैं और खरीदता हूँ। मैं देखता हूँ मार्केट में थोड़ा ज़्यादा हल्ला ग्रीड मचा है, मैं तो वहाँ पर थोड़ा प्रॉफिट बुक कर लेता हूँ, फिर थोड़ा वेट करता हूँ, फिर देखता हूँ थोड़ा नीचे आ रहा है, फिर थोड़ा खरीदता हूँ। ऐसा मैं चलते रहता हूँ, हमेशा मैं यही करता हूँ। मैं मतलब थोड़ा रखता हूँ क्यों, अगर मार्केट इनकेस मेरा बियॉन्ड चला जा रहा है देन उसमें मेरा प्रॉफिट हो। मार्केट में जब भी देखता हूँ हो हल्ला ज़्यादा हो रहा है कि ज़्यादा ग्रीड हो रहा है, देन मैं थोड़ा उसमें प्रॉफिट बुक कर लेता हूँ। जब ग्रीड ज़्यादा मार्केट में होता है मैं थोड़ा सा प्रॉफिट बुक कर लेता हूँ और थोड़ा रख देता हूँ। देन वो मेरा प्रॉफिट मान लो मैंने एक लाख रुपये ई टी एफ में लगाया था, ठीक है, एक लाख रुपये ई टी एफ में लगाया था, तो एक लाख रुपये मान लो मेरा ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट हो रहा है, तो एक लाख बीस हज़ार हो गया मेरा, एक लाख बीस हज़ार मेरा हो रहा है। तो मैं क्या करूँगा, जब हो हल्ला चलेगा ना तो मैं बीस हज़ार उठा दूंगा। बीस हज़ार उठा दिया मैंने, बीस हज़ार उठा के मैं फिर उसको जब थोड़ा सा नीचे आया, जैसे थोड़ा सा नीचे आया, देन मैं फिर थोड़ा सा और लगा दिया, देन मेरा इन्वेस्टेड हो गया ज़्यादा थोड़ा सा, क्योंकि मेरे प्रॉफिट का पैसा भी वहाँ पर लगा है फिर से। फिर ये बन, बन गया मान लो एक लाख चालीस हज़ार। फिर मैं वहाँ पर क्या करूँगा, फिर पैंतीस चालीस हज़ार फिर उठा लूँगा, उठा के फिर हो वाला में आएगा, फिर मैं वहाँ पर इन्वेस्ट करूँगा। मैं इसे धीरे धीरे इन्वेस्ट करता हूँ, मैं एक कैपिटल को थोड़ा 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 करके इन्वेस्ट करते रहता हूँ। ये थोड़ा सा ट्रिकी है, मैं बताऊंगा इस, इसका भी एक मैं एक दिन भी हो सके तो मैं वीडियो लाऊंगा कैसे मैं ई टी एफ में इन्वेस्ट करता हूँ, ठीक है। तो अभी इन्वेस्टर्स के लिए हो गया, ट्रेडर लोग का क्या करना है वो भी हो गया। तो देखो मेरा एक सिंपल सा कहना है, आप इसके पीछे मत भागो कि क्रैश आएगा क्रैश आएगा। हर एक थंबनेल देख के उस वीडियो को क्लिक करके अपना दिमाग ख़राब मत करो। कोई कोई हाँ कोई कोई लोग बोले रिच डैड पुअर डैड का क्या robert kiyosaki ना क्या उस, उन्होंने कहा था कि एक बहुत सबसे बिगेस्ट क्रैश आएगा 2024 में, सबसे बिगेस्ट क्रैश आएगा, ठीक है। अभी देखो बहुत लोग होता है अपना कुछ ऐसा कुछ बोलता है ताकि लोग उसको नोटिस करें, वो थोड़ा मतलब लोगों के सामने में आए, मीडिया के नज़र में आए लोग, इसलिए बहुत कुछ बोलते हैं। अभी वो हमेशा वो जो बोलेगा वो सच होगा ऐसा ज़रूरी नहीं है। और ये देखो क्रैश अगर किसी को पता होता ना, तो मैं सच में बोल रहा हूँ कि <laughs> वो दुनिया का सबसे रिचेस्ट इंसान होता, किसी को पता होता क्रैश कब आने वाला। क्रैश अभी हाँ इसमें इस क्रैश में भी बहुत लोगों ने कमाया, मैं नहीं, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, बहुत लोगों ने नहीं कमाया, कमाया होगा ऑब्वियसली कमाया, और बहुत मतलब इस, इस अप ट्रेंड में भी बहुत लोग कमाया होगा, इस क्रैश में बहुत लोग कमाया होगा, मैं मना नहीं कर रहा हूँ। लेकिन द पॉइंट इज़ कि कौन कमाता है, जो एक लॉजिकल वे पे ट्रेड करता है। कोई अगर यहाँ पर भी शॉर्ट किया होगा और उस उसका धीरे धीरे मतलब अपना क्या बोलते हैं उसको ट्रेल करते गया स्टॉप लॉस, देन वो कहीं ना कहीं मान लो यहाँ पर कवर कर लिया, फिर भी उसको इतना सा मूव मिल गया ना, ये वाला एनफ मूव है, ये वाला मूव से बहुत पैसा बन सकता है। तो आपको ये समझना पड़ेगा कि आप कैसे आप उसको इम्प्लीमेंट करो, सबसे इंपॉर्टेंट वो है। मैं इस वीडियो मतलब वीडियो बहुत लंबा हो रहा है मुझे पता है, लेकिन ये अभी आप लोग मतलब इस फ्रस्ट्रेशन में आते हो कि मैं यहाँ शॉर्ट कर दूंगा, मैं यहाँ शॉर्ट कर दूंगा, मैं यहाँ शॉर्ट कर दूंगा, मैं हर जगह शॉर्ट कर दूँ, क्योंकि मार्केट में क्रैश आने वाला, आज ये वीडियो आ गया, आज ये शॉर्ट्स में देख लिया, मतलब हर एक लोग जो यहाँ पर मैं देख रहा था ये वाला मूव क्यों हो रहा है, आपको क्यों लगता है ये वाला जिगजैग जिगजैग मूव हो रहा है, क्यों हो रहा है पता है? इसके चक्कर में लोग क्या करते, जैसे इस कैंडल बना लोग पूरा एकदम कूद गया कि कल तो मार्केट लोअर सर्किट मार, फिर ये नेक्स्ट डे चला गया, फिर बोलते नहीं अब तो मारेगा, फिर नेक्स्ट डे चला गया, फिर अब तो मारेगा, मतलब जस्ट इसलिए ऐसा मूव हो रहा है एकदम। अभी जो ऑपरेटर्स है या फिर बड़े बड़े एफ I D I ये लोग रिटेल ट्रेडर्स को खा चुके हैं, इतना दिन में बहुत रिटेल ट्रेडर्स को खा चुका है ऑलरेडी, और भी खाने का दिन है मुझे लगता है, क्योंकि क्रैश देख के करेक्शन देख के खुश हो जाते हैं। हाँ, अगर अभी अभी आप एस I B कर एस I P भी करते हो तो एस I P आप अभी क्या कर सकते हो कि एस I P मान लो आप फाइव थाउजेंड का आप एस I P करते, अब इसको थोड़ा सा कम कर दो, दो हज़ार कर दो या तीन हज़ार कर दो, आपको सेफ रहना डर लग रहा है थोड़ा कम कर दो, हो सके तो अगर आपको ज़्यादा डर लग रहा है होल्ड कर दो, इसको इसको होल्ड कर दो, होल्ड करके रख दो। देन ये इसको आप मान लो फाइव थाउजेंड को आप सेविंग्स अकाउंट में रख दो, फाइव थाउजेंड उसको सेविंग्स अकाउंट में रख दो। देन जब मार्केट में थोड़ा करेक्शन आएगा, देन आप मान लो कि चार महीना बाद करेक्शन आया तो चार महीना मतलब पाँच, चार पाँच महीने में आपका तीस हज़ार जम गया है ना। देन आप क्या करो, करेक्शन आ गया थोड़ा सा अच्छा खासा, मान लो दस परसेंट निफ्टी, अब एक बेंचमार्क रखो, निफ्टी दस परसेंट गिर गया, देन आप वो तीस हज़ार को लमसम कर दो। देन आप फिर से मान लो दो तीन महीने बाद फिर से और थोड़ा गिर गया, देन और फिर वहाँ पर थोड़ा लमसम कर दो। आप ऐसा कुछ करो, तब आप अगर डर लग रहा है तो कुछ उसको आप सिक्योर करो। आप ऐसा नहीं कि आप एस I P भी चालू रख रहे हो, डर भी लग रहा है, या फिर आप इन्वेस्टमेंट भी कर रहे हो डर भी लग रहा है, आप ट्रेडिंग भी कर रहे हो डर भी लग रहा है, तब नहीं होगा। अब अगर मान लो कि आप यहाँ पर शॉर्ट करते, हर जगह पर शॉर्ट करते रहे, यहाँ पर शॉर्ट करते, हाँ दो दिन प्रॉफिट मिला फिर ऊपर गया खत्म। आपको क्रैश आने से पहले कुछ ना कुछ तो साइन देगा मार्केट, जैसे कि इसके नीचे थोड़ा सा स्टे किया, हाँ चलो ठीक है, यहाँ पर मुझे भी लग रहा था कि कुछ थोड़ा सा हो सकता है करेक्शन थोड़ा डीप आए, टू हंड्रेड यहाँ पर two hundred day, two hundred E M A भी है तो इसके नीचे भी थोड़ा आएगा तो करेक्शन शायद, शायद थोड़ा सा डीप आ जाए, मुझे भी लग रहा था। लेकिन मैं एकदम स्टॉप लॉस स्ट्रिक्टली ट्रेल मतलब ट्रेल करता हूँ, क्योंकि इस वक्त पे आपको ऐसा ही करना है। आपको जब देखो अगर जब गिरना होगा मार्केट आपको वक्त नहीं देगा, आपका स्टॉप लॉस हिट होने का टाइम नहीं रहेगा मार्केट, ये बात याद रखना। जब गिरना स्टार्ट हो जाएगा मार्केट आपको स्टॉप लॉस हिट नहीं होगा। अगर मान लो कि अभी अगर मैं इसे एक सिनेरियो बता रहा हूँ, अगर मान लो ट्वेंटी फोर्टी सिक्स थाउजेंड यहाँ पर टूटा, ठीक है टूटा, हाँ आपने यहाँ पर शॉर्ट किया, मान लो मार्केट यहाँ पर क्रैश होने वाला है, पाँच छः हज़ार सात हज़ार आठ हज़ार दस हज़ार पॉइंट क्रैश होने वाला है, आपने यहाँ पर शॉर्ट किया फोर्टी सिक्स थाउजेंड में, अभी आपने स्टॉप लॉस रखा फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड पे स्टॉप लॉस रख दिया, मान लो फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड पे स्टॉप लॉस रख दिया और आपने यहाँ पर market forty five thousand five hundred या forty four thousand five hundred या कहीं पर भी आया, ये घूम के वहाँ नहीं जाएगा। अगर इस मार्केट का क्रैश होना नहीं, घूम के वहाँ नहीं, आपका स्टॉप लॉस हिट नहीं करेगा। हो सकता है थोड़ा ऊपर जाए फिर गिरे, फिर थोड़ा ऊपर जाए फिर गिरे, फिर थोड़ा ऊपर जाए फिर गिरे, मार्केट ऐसे ही होगा। मार्केट अपना प्रीवियस हाई को टच नहीं करेगा अगर मार्केट को क्रैश होना होगा, कभी टच नहीं करेगा। आप जाके पूरा प्रीवियस चार्ट देख लो, अब तब आपको समझ में आएगा कि मैं क्या गया। अगर आप प्रीवियस चार्ट देखोगे तभी आपको समझ में आएगा ढंग से। मैं आपको 2020 का एक बार दिखा देता हूँ, तब आपको शायद थोड़ा सा समझ में आए। ये, ये वाला तो कुछ ज़्यादा ही है, ये वाला तो कुछ ज़्यादा ही एकदम ऐसा फॉल आया। फॉल आएगा आपको, मान लो कि यहाँ पर ही, जैसे कि ये वाला, ये वाला का देखो, जो छोटा सा फॉल आया ना, यहाँ पर फॉल आया, रुका, देन फॉल आया, देन रुका, देन फॉल आया। यहाँ पर कोई हिट होने का चांस मिला नहीं मिला। अभी यहाँ पर हुआ, ठीक है, यहाँ पर हिट हो गया ना, यहाँ पर हिट हो गया, ये तो बहुत टाइम लगा ना आपको। यहाँ पर जब यहाँ से थोड़ा उठने के वक्त आपको पता चल गया होगा कि हाँ चलो ये थोड़ा सा इतना टाइम स्पेंड, देखो यार इस टाइम ही स्पेंड नहीं किया, गिरा फिर डायरेक्ट गिरा, ये टाइम ही नहीं बिताया ना। तो ऐसे ही होता है, जब गिरने वाला होगा मार्केट आपको वक्त नहीं देगा, आप, आप बिंदास एकदम बिंदास होकर आप ट्रेड कर सकते हो, तब आपको ज़्यादा दिक्कत ही नहीं आएगा। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। पहले ट्रेडर लोगों को समझ में आया कि क्या करना है, आपको कुछ एक स्पेसिफिकेशन रखना है कि फिफ्टी एम ए के अगर डेली में ट्रेड करता है देन ओनली मैं तो अच्छे से बहुत दिन ट्रेड करता है, थोड़ा टाइम रुकता है, देन मैं बेयरिश बनूंगा। या फिर वीकली में अगर फिफ्टी एम ए ब्रेक करता है तब वो मुझे two hundred E M A को टच करने के लिए मैं ट्रेड कर सकता हूँ, या वहाँ पर जितना पॉइंट्स मिलेगा मैं उसके लिए ट्रेड कर सकता हूँ। और या फिर डेली सस्टेन करे अगर फिफ्टी ई एम ए के नीचे, देन मैं उसको देख सकता हूँ। क्रैश का समझ में आ गया, क्रैश किसको कहते हैं, ट्वेंटी फाइव परसेंट के ऊपर होने से क्रैश कहते हैं। करेक्शन इसको, इसको पहले जो भी होता है सत्रह अठारह परसेंट बीस परसेंट करेक्शन होता है, ये हेल्दी भी होता है मार्केट के लिए। करेक्ट होके फिर मार्केट से थोड़ा सा निकलता है, जो लाइक इमेच्योर ट्रेडर्स होता है निकलता है, देन मार्केट के लिए अच्छा होता है। मीन रिवर्जन समझ में आया कि ये हो, ये होता है, ये होना ज़रूरी भी मार्केट में, ये भी होए, होएगा, आज नहीं तो कल होएगा ये भी कि इसको टच करेगा। निफ्टी में भी ये होएगा कि ये इसको टच करेगा, ये कब होगा वो आपको नहीं, ठीक है, तो ये होगा। Then when to invest in bulk, ये भी समझ में आया कि आपको एक बेंचमार्क रख देना है कि दस परसेंट या पंद्रह परसेंट गिरने से ही मैं निफ्टी में मैं एक थोड़ा सा बल्क में करूँगा। अगर मुझे आपकी डर लग रहा है देन मैं तो ऐसा भी बंद कर दूंगा, या फिर इन्वेस्टमेंट बंद कर दूंगा, या फिर जो भी है, देन मैं दस परसेंट पंद्रह परसेंट गिरने के बाद मैं ई टी एफ बल्क में थोड़ा करूँगा, देन उसको मैं रखूँगा तीन चार साल पाँच साल मेरा होराइजन होगा। देन ये हो गया आपका। देन मैं क्रैश के पीछे मत भागो, ये भी समझ में आ गया आपको, क्रैश के पीछे नहीं भागना है हमेशा, आपको देखना, आपको पता चल जाए, आपको किसी वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं है कि हाँ क्रैश आएगा कहाँ पर, अभी क्रैश आएगा चार्ट में दिख रहा है, ज़रूरत नहीं है, आप खुद समझ गए हो चार्ट कैसे देखना है। कुछ एक मार्केट को हिंट देने दो, देन ओनली आप उसको शॉर्ट करो, ठीक है। और उसमें भी आपको मौका मिले, एक दो ग्रीन कैंडल मिलेंगे तब आप वहाँ पर शॉर्ट करो, सब जगह हर जगह मौका मिलेंगे आपको। Then what about investors, investors को मैं बताया कैसे आपको करना है, ट्रेडर्स के लिए बताया, सब कुछ हो गया इस वीडियो में। देन अगर इस कुछ भी डाउट रहे आपका, आप मुझे कमेंट करना, मैं हर एक डाउट को क्लियर कर दूंगा। देन आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया, वीडियो को पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो और शेयर करो। और अभी तक अगर चैनल में बने हुए तब तो ठीक है, लास्ट वाला जो दो वीडियो उसको भी देख लेना, moving averages का और तो market crash क्या होता है उसके बारे में, ठीक है। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, शुक्रिया और अपना ख्याल रखना।